नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि Heifer बछिया जिसकी उम्र दो साल है उसमें pregnancy diagnosis किस तरह से करें ताकि हमें पता चल सके कि वो प्रेग्नेंट है या नॉन प्रेग्नेंट है। Heifer में बड़ी ही अटेंशन और केयर देनी पड़ती है क्योंकि इनमें रेक्टम की ओपनिंग का साइज़ छोटा होता है, इसलिए आपको प्रॉपर तरीके से अपने हाथ पे ग्लव्स डाल के साबुन लगाकर उंगलियों को बंद करके ही हाथ को अंदर डालना है ताकि किसी भी तरह की इंजरी या ज़ख्म उसके रेक्टम में ना हो और आप बड़ी ही आसानी से और सही तरीके से उसकी pregnancy diagnosis कर पाएँ। Heifer यानी कि पहलन बछिया, उसमें बच्चेदानी का साइज़ छोटा होता है, इसलिए आप उसकी pregnancy diagnosis 45 दिन के ऊपर कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि यूट्रस यानी कि बच्चेदानी के दो पार्ट होते हैं, एक राइट हॉर्न एक लेफ्ट हॉर्न। मोस्टली बच्चा राइट हॉर्न में पैदा होता है। अगर एनिमल नॉन प्रेग्नेंट है तो दोनों हॉर्न का साइज़ सेम रहेगा, बट अगर वो प्रेग्नेंट है तो उसमें mostly right horn left horn से बड़ा होता है, जिससे कंफर्म होता है कि जानवर जो है वो प्रेग्नेंट है। आपको ज़्यादा मैनिपुलेट नहीं करना है क्योंकि उससे बच्चे को नुकसान हो सकता है। मेरा इस वीडियो के माध्यम से आपको यही मैसेज है कि आप भी अपने जानवरों की सही टाइम पे डिवर्मिंग करें, उनको कीड़ों की दवाई दें और मिनरल मिक्सचर दें ताकि वो भी दो साल में कंसीव कर सकें और आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद, शुक्रिया।